अब देखो कल वो मोबाइल खरीदा है, हाँ? टेस्ट देने के लिए, स्पेशली एमसीक्यू चलाने के लिए। तब डेडिकेशन। चलिए सेट मरा रहा है कि भगा रहा है, छोड़ दीजिए। अब आइए यहाँ पर सब अंतिम में पांच मिनट रुकिएगा, देख लेंगे क्या प्रॉब्लम है, तो दूसरा लगा करके हम, ठीक है। तो चलिए शुरू किया जाए। REASONING TEST 71 नंबर सेट हम लोग देख रहे हैं अभी इसमें, और इसमें क्या क्या क्वेश्चन है हम लोग अभी देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है लिखा हुआ K N S B, K N S B लिखा हुआ है और इसका कोड दे रहा बाबू 51। क्या हुआ इसमें? के का कोड 11, एन का कोड 14, एस का कोड 19 और बी का कोड 2। 19 और 11 30, 30 और 14 44, 44 और 2 46, 46, और माइनस कर दीजिए 5, हो जाएगा बाबू 41। ठीक है, सभी लेटर के पोजीशन को जोड़ने के बाद उसमें 5 घटाया। अब यहां पर चलिए टी पी एफ जी 3, यहां पर 16 19, 19 और 6 25, 25 और 7 32, 32 में से 5 घटा दीजिए 27। यहाँ पर बाबू एफ जे आई के, यहाँ पर कितना हो गया 9 6 15, 15 10 25 10, 25 10 35 1 36, 36 में से 5 चला गया तो कितना 31। ऑप्शन बाबू 1 नंबर ए ऑप्शन। किसी को डाउट है बोल लीजिए। ठीक है, अगले सवाल की ओर बढ़िए। अब नेक्स्ट सवाल हमारे पास, शासक है, पुरुष है, अभियंता। यहां पर जो सर्कल दिया गया है वह कौन सा ऑप्शन का डायग्राम ये बना रहा है, ये हमारा सवाल है। चलिए बाबू इसमें देखेंगे कि कौन से ऑप्शन का ये डायग्राम बना रहा है। कौन सा ऑप्शन का बना रहा है जी? माताएं, अभिनेत्री और लड़के, महिला, पत्नियां और चिकित्सक, और पिता, शिशु और पुरुष, शासक, पुरुष और अभियंता। ये हो जाएगा बाबू माताएं, ये हो जाएगा अभिनेत्रियां, और ये हो जाएगा लड़का का लड़का। ऑप्शन बाबू 4 नंबर डी ऑप्शन। मामला यहाँ पर ये रहा कि कोई कुछ बोला नहीं है, लेकिन हम फिर भी अपने मन से चारों का डायग्राम बना देते हैं।
तो थोड़ा ठीक रहता। अब ये बोल लो कम नहीं बोलो। शासक है, पुरुष है और बाबू अभियंता है। ये हो गया कौन? शासक, ठीक है। और ये हो जाएगा कौन? बाबू पुरुष। और ये हो जाएगा कौन? अभियंता, ठीक है। और इस टाइप का डायग्राम ऑप्शन हो जाएगा, मतलब इसके लिए। क्लियर। दूसरा, पिता है, शिशु है और पुरुष है। ये हो जाएगा बाबू पुरुष, और ये हो जाएगा उसके अंदर था, तो हो जाएगा ऐसे कर। अब जन्म लेते के साथ तो बाप तो बन नहीं जाएगा ये, क्या, क्या? तो पुरुष के अंदर अटैच है ये, शिशु तो पुरुष के अंदर अटैच है ये, क्या पिता के अंदर अटैच करिएगा? साल भर में बाप बना दीजिएगा उसको। आए लिए चचा हो सकता है, मामा हो सकता है, फूफा मौसा या पिता तो नहीं है ना होगा। हाँ ठीक है। आइए, महिलाएं, पत्नियां और चिकित्सक। ई बाबू पत्नी, आई बाबू महिला, आई बाबू डॉक्टर, ठीक है, क्लियर। और इसका तो यहाँ है ये है ऑप्शन चार नंबर डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़े हम लोग। क्वेश्चन लगा खत्म हो गया। चलिए अब यहाँ देखिए, हमारे पास जो बाबू प्रश्न दिया हुआ है, इसका कहने का क्या अर्थ है थोड़ा हम लोग इसको समझेंगे। प्रश्न में लिख रहा है कि प्रणाम गुरुजी, बाबू प्रणाम। धनिया क्या लिखा है जी? धन्या हो प्रभु आप, आपके चरण कहाँ हैं? यही, यही है, यहीं पर है। आ जाइए, कैमरा घुमाना पड़ेगा ना जी। चलिए आइए, यहाँ पे क्या लिखा है ना, कागज के बने घन की चार स्थितियां नीचे दर्शाई गई है, ठीक है। और इसमें लिख रहा है कि कागज के इस घन को खोले जाने पर इसका सही खुला रूप इनमें से कौन सा होगा, ये हमारा सवाल है।
तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसमें क्या करेंगे, यहाँ जो ओपन डाइस दिया हुआ है, ओपन डाइस को बनाने से पहले सबसे पहले हम इसमें क्या करते हैं, कौन किसके विपरीत है वो निकाल लेते हैं। तो चलिए बाबू विपरीत निकाला जाए। तो विपरीत निकालने के लिए यहाँ पर तो हम किसी का किसी का विपरीत तो निकाल ही लेंगे, लेकिन एक बार में अगर सटीक विपरीत निकल जाए तो अलग अलग बार हमको समय उसमें लगाना नहीं पड़ेगा। और इसीलिए हम यहाँ पर प्रयोग करेंगे किसका और किसका। तो बाबू ये यहाँ पर छह है, दो तीन से बना लिया जाए। हाँ जी, दो तीन में तो कुछ कॉमन है ये नहीं है। ये देखिए यहाँ पर छह है, यहाँ पर छह है, घुमा दिया गया इसमें। छह दो तीन, सिक्स है, टू है, थ्री है, सिक्स फाइव वन, सिक्स के बाद फाइव के बाद वन। यहाँ इसको हटाइए, यहाँ लिखिए फोर। तीन के अपोजिट में एक, दो के अपोजिट में पांच, छह के अपोजिट में चार। अब आते हैं हम लोग यहाँ पर ऑप्शन में, और इसको पहले हटा दीजिए, नहीं तो लगता है कीड़ा मकोड़ा घूम रहा है। हाँ जी, तो तीन के विपरीत में अब यहां पर क्या होता है, दो विपरीत सतह के बीच में हमेशा एक सतह होता है। तो दो विपरीत सतह के बीच में एक सतह होता है, ये दोनों हुआ विपरीत, ये दोनों हुआ विपरीत, ये दोनों हुआ विपरीत। हमको यही चीज इसमें ढूंढना है। चलिए हम यहाँ ढूंढेंगे, एक और तीन विपरीत है, ठीक है, दो और पांच विपरीत है, ठीक है, चार और छह भी विपरीत है। ऑप्शन कौन सा, एक नंबर, यही वाला सही हो जाएगा। ऑप्शन बाबू एक नंबर। किसी को डाउट है तो बोल दीजिए सर वो तो ठीक है कि सही है, इस सबको भी जांच करके दिखा देते कैसे गलत हुआ। तो चलिए जांच कर लिया जाए, आप ही का बात मान लीजिए। तीन और एक यहाँ पर देखिए विपरीत में है, यहाँ पर देखिए तीन और एक बगल में है, गलत। यहाँ पर देखिए थ्री वन बगल में है, गलत। यहाँ पर देखिए छह और पांच, पांच और दो देखिए यहाँ पर बगल में है, यहाँ पर जब वह विपरीत दर्शा रहा है तो ये भी क्या गलत। तो ऑप्शन कौन सा सही है, एक नंबर, ये ऑप्शन। किसी को डाउट है बोल लीजिए। क्लियर? आराम से रख सकते थे। बोलिए कौन कौन डाइस बोल दीजिए आप। पहला, चौथा, तीन तीन को डाइस दिमाग लगा दीजिएगा के बारे में। रुकिए ना, रुकिए, एक एक कहाँ बोलिए ना, जल्दी बनाने के लिए करते हैं ऐसा, नहीं तो हम तो चारों से बना ले, दुए को का है इसमें, तो उसमें बाबू फिर तीन बार बनाना तो पड़ेगा।
हाँ बात तो सही बोला, हाँ बात सही। तीन और दो अगर बगल में है तो तीन और दो विपरीत में तो नहीं होगा। सही सोचा था, हम ही नहीं सोचे, नहीं बिल्कुल सही सोचा, हम ही आप बताएँगे अब इसलिए। देखिए जैसे कहने का है कि थ्री और टू है एक दूसरे के बगल में, तो थ्री और टू विपरीत में नहीं होगा, यहाँ पर विपरीत में दिया हुआ ही गलत हो गया, ठीक है। इसके बाद देख लीजिए छह और तीन भी है बाबू बगल में, छह तीन विपरीत में नहीं होगा, यहाँ पर छह तीन विपरीत में, ये भी गलत हो गया। छह और दो है बाबू यहाँ पर बगल में, छह और दो जो है वो विपरीत में नहीं होगा, यहाँ पर विपरीत में है तो ये भी गलत हो गया, इसमें कुछ नहीं मिला तो सही हो गया, ठीक है। सही सोचे, गलत नहीं सोचे हैं। लेकिन इसमें अब गल दिक्कत कहाँ पर आएगा, जैसे ये ऑप्शन तो मैच कर गया, मान लीजिए कि दो और तीन यहाँ पर बगल में है, दो और तीन बगल में है, और मान लीजिए सब ऑप्शन में दो तीन बगले में दे दिया, ऐसे में हमको फिर बार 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 अलग अलग ढूंढना पड़ेगा। हाँ तो दूसरों डाइसो देख लेंगे, हम भी वही कह रहे हैं। चलिए आगे बढ़े, सही है, तरीका में कोई गड़बड़ी नहीं है। आइए यहाँ पे क्वेश्चन हमारे पास अगला क्या लिख रहा है, प्रश्न हम लोग देखेंगे अभी। पी का पी से क्या संबंध है, पी और पी के बीच रिलेशन क्या, हम लोगों को ये बात निकालना है। चलिए देख लेते हैं पी का पी से क्या संबंध है जी। पी का पी से रिलेशन बनाने के लिए हमने देखा इधर ए है, इधर बाबू एन है, और ए और एन का तो कुछ नहीं हो रहा है। चलिए फिलहाल इस लाइन को देखते हैं, होगा जो देख लेंगे। पी ए का पिता है, पी फॉर पायरोट पिता है ए का, पी ए का पिता, और बी एन का पुत्र है, और बी जो है वह पुत्र है किसका, एन का, ठीक। अब यहां पर देखिए लिखा हुआ है एम वाई की पुत्री और एक्स एन की मां है। एम जो है वह है वाई की पुत्री और एक्स जो है वह एन की माता है। एन की माता का नाम क्या है, एक्स। पी एम से और एक्स वाई से विवाहित है, और एक्स किससे विवाहित है, वाई से, और एम वाई की पुत्री, और एम कौन है, वाई की बेटी है।
ठीक है, अभी तक तो कुछ नहीं है, पी और ए इसमें तो सटा है नहीं है। पी एम से और एक्स वाई से विवाहित है, पी और एम का शादी हो गया। अब यहाँ पर तो हो गया क्लियर, ये दोनों भाई बहन हो सकता है, क्या है? अच्छा भाई ये हो सकता है, बहने नहीं, बहनों जो भी हो, लेकिन सहोदर वाला रिलेशन हो जाएगा। तो बी का पी से क्या संबंध है? बी और पी के बीच रिलेशन यहाँ पर है, यानी कि बाबू पिता की बहन फुआ और फुआ का पति फूफा, पी हो जाएगा कौन? फूफा, और बी हो जाएगा कौन? भतीजा। तो दोनों के बीच फूफा और भतीजा का संबंध है, तो पत्नी के भाई का पुत्र, ऑप्शन बाबू बिल्कुल सही, दो नंबर बी ऑप्शन। ठीक है, अच्छा ठीक, एक बार और बोला है ना, एक बार और बोला है ना, पूरा बना देते हैं तो फिर पूछ, मान लीजिए उस जब बनाना है ये पूरा तो हम छोटका काहे बताएँ, नहीं समझे मेरा बात, अभी बता रहे हैं ना, फिर देख लीजिएगा। चलिए एम वाई की पुत्री है, एम वाई की पुत्री है और एक्स एन की माँ है। पी एम से और एक्स वाई से विवाहित है, पी किससे? एम से विवाहित है। ठीक है, ये बाबू पत्नी, ये कौन? पति, हो गया। पी ए का पिता है और बी एन का पुत्र है। पी किसका पिता है? ए का। पी जो है बाबू पिता है ए का, ठीक है, पी एन का पुत्र है। यहाँ पर लिखा है एम वाई की पुत्री है, एक्स एन की माँ है, ना तो यहाँ एक्स है ना तो यहाँ एन है, अभी रिलेशन अभी नहीं बना। एम की कोई बहन नहीं, पी एम से और वाई एक्स से विवाहित है, वाई एक्स से विवाहित है, ये दोनों शादीशुदा जोड़ा हो गया। एक्स एन की माँ है, एक्स किसकी माँ है? ठीक है, एम की कोई बहन नहीं है, तो बहन नहीं है एम की, तो कौन हो गया? भाई। क्लियर? जहां तक कोई डाउट है तो बोल लीजिए। हाँ बोलिए।
एम की कोई बहन नहीं है, एम का और एन का माता पिता तो यही दोनों है, देख लीजिए। जब ये दोनों शादीशुदा है, यही दोनों माता पिता, यही दोनों माता पिता होगा। तो जब माता पिता यही दोनों, तो ये दोनों भाई बहन, बहन बहन, भाई भाई जो भी हो जाए। अब ई निकल गई बेटी, तो बेटी तो बहन। ई एम बोल रहा है कि जो कुछ हो जाए हमको बहन नहीं है, तो बहन नहीं है तो ये कौन है तब? भाई है ना है, ठीक है इतना। अब है क्या, बी का पी से क्या संबंध है? बी अभी नहीं आया जी। बी एन का पुत्र है, बी किसका पुत्र है? एन का, हो गया। अब इस दोनों के बीच रिलेशन निकालना हमको। ये देखिए, पत्नी, पत्नी का भाई, भाई का बेटा, तो पत्नी के भाई का बेटा। क्लियर हुआ? आगे बढ़े। जेकी कुमार, प्रहार बैच टाइम पर ऑनलाइन क्लास नहीं चलता है सर। प्रहार बैच में टाइम पर ऑनलाइन क्लास चलता है, ठीक है, टाइम आपको पता नहीं है। नौ बज कर के बीस मिनट, नौ बज के, हाँ ठीक है, नौ बज कर के बीस मिनट के आसपास बाबू सी एस सर क्लास छोड़ते हैं, ओकर बादे ना हम reasoning शुरू करेंगे, ठीक है। नौ बज कर के बीस मिनट में प्लस में तब जाकर के reasoning देखना है, ऐसे ही सब में, ठीक है। इसीलिए प्रहार बैच वाला में देखिएगा हम ना टाइमे नहीं लिखे। अगर आप जो है सात बज कर के सात बजे से बाबू क्लास शुरू नहीं हो पाता है, क्या कि हम नहीं बोलेंगे, सात बज कर के बीस पच्चीस मिनट से अगर आप क्लास शुरू कीजिएगा, अपना माई कोर्स में जाइएगा, वहां पर टिपिएगा तो आपको क्लास चलता हुआ नजर आ जाएगा, ठीक। और यदि मान लीजिए कि दिक्कत हो तो उसी टाइम में सुबह के समय में ही आठ बजे, सवा आठ बजे, इस समय में अगर आप हमको फोन कर दीजिएगा, अपना नंबर तो होबे करेगा, तो फिर वहां से हम देख लेंगे भाई, एक्शन तभी ले सकते हैं कि क्या हो रहा है नहीं हो रहा, हम देख लेंगे। अब आप सुबह का बैच का शाम में बताइएगा, हम तो जहाँ तक देखे हैं कि सब क्लास चलते रहता है, ठीक है। फिर भी जो प्रकार का दिक्कत हो रहा है मान लीजिए, तो आप मुझसे डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं और वहां पर बोलेंगे, आपके समस्याओं का समाधान हम जरूर करेंगे और जल्दी करेंगे। क्या लिखा है, ए सबसे लंबा नहीं है, कितने व्यक्ति सी से लंबे हैं? कितना व्यक्ति ऐसा है जो कि बाबू सी से लंबा है, वो इसमें कहा जा रहा है कि सी से लंबा कितने व्यक्ति हैं। चलिए देखते हैं, ए सबसे लंबा नहीं है, कितने व्यक्ति सी से लंबे हैं? ए बी सी डी लंबाई अलग अलग है, केवल दो व्यक्ति डी से छोटे हैं, केवल दो व्यक्ति डी से छोटे हैं, एक दो तीन चार पांच, केवल दो व्यक्ति जो है डी से छोटे हैं।
ई एफ से लंबा है लेकिन ए से छोटा है। ई जो है वो एफ से लंबा है लेकिन ए से छोटा है। ए सबसे लंबा नहीं है, ए सबसे लंबा नहीं है। चलिए ए को मान लीजिए यहाँ रखिए, यहाँ पर किसको रखेंगे तब ई और यहाँ पर एफ को, तो यहाँ किसको रखेंगे सी को। तो बोला कि सी से कितने लोग लंबे हैं, तो कोई नहीं, क्योंकि सी सबसे बड़ा है। और ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा सही ऑप्शन बाबू तीन नंबर सी ऑप्शन। जिसको डाउट है वो अभी बोल लीजिए। डॉग यहाँ तो है ए बी सी है, एफ वहां पर इतना तो तू सेंस लगा सकता था, नहीं बनने वाला क्या बात था इसमें, क्या दें। चलिए अगला सवाल, सात है, बीस है, छियालीस है, पचासी है, जो भी है बहुत बढ़िया है। यहाँ पर बाबू तेरह जोड़ दीजिए, यहाँ पर छब्बीस जोड़ दीजिए, यहाँ पर बाबू उनतालीस जोड़ दीजिए, यहाँ पर बावन जोड़ दीजिए, ठीक है। इसी प्रकार से जोड़ते रहिए। तेरह का तेरह, तेरह दूनी का छब्बीस, उनचालीस, तेरह चौका बावन, तेरह पच्चीस का पैंसठ, सिक्सटी फाइव जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा दो सौ दो। ऑप्शन बाबू चार नंबर डी ऑप्शन, ठीक है, हो गया। मैं ऑल सब्जेक्ट लिया, क्लास है सर, चलिए बाबू ठीक है, आगे बढ़े हम लोग। इसके बाद नेक्स्ट क्लास, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है देखिए, क्यू और एल के मध्य तीन से अधिक व्यक्ति रहते हैं, एन के नीचे कितने व्यक्ति रहते हैं। चलिए हमारा सवाल है, बेहतरीन सवाल है, पूछ रहा है क्या चीज कि एन के नीचे कितने व्यक्ति रहते हैं। एन के नीचे कौन रहता है, बड़ा बढ़िया सवाल होता है, लगाने में ठीक रहता है। कितने जो पूछ देता है तो ये सब थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है। चलिए फिर भी कोशिश करते हैं एक बार। L M N O P Q R एक ही इमारत में सात अलग अलग मंजिल रहते हैं। कितने मंजिल है जी? One two three four five six seven, सात अलग अलग मंजिल है यहाँ पर, ठीक है। सबसे नीचे वाली मंजिल का क्रमांक एक है, one two three four five six और ये सेवन लिखा है अब इसमें, खत्म। आर सम क्रमांक वाली मंजिल पर रहता है जो मंजिल क्रमांक चार पर नहीं रहता है, यानी कि आर सम पर रहेगा वो जरूर है, लेकिन चार पर वह नहीं रहेगा। ये दो सिचुएशन है इसके लिए। अब इसके बाद नहीं रहता। आर और एम के मध्य केवल एक व्यक्ति रहता है। आर और एम के मध्य में केवल एक व्यक्ति रहता है। ओ पी के ठीक ऊपर रहता है, ओ जो है पी के ठीक ऊपर रहता है और पी क्यू के ठीक ऊपर रहता है और पी जो है क्यू के ठीक ऊपर रहता है। यानी कि ओ पी क्यू का जो सिस्टम है वो बाबू ऐसा है, O P Q, O P और क्यू, यही लगातार तीन गो खाली वाला जगह है। क्यू और एल के मध्य तीन से अधिक व्यक्ति रहते हैं, क्यू और एल के मध्य तीन से अधिक, एक दो तीन से अधिक तो है ये नहीं है, इधर वाला डिपार्टमेंट गड़बड़ हो गया। क्यू और एल के मध्य में तीन से अधिक, एक दो तीन से अधिक, यहां पर कौन एल अधिक, तो यहां तक तो जाना पड़ेगा ना, एल यहां बैठेगा चाहे यहां बैठेगा, उससे अच्छा एल ऊपरे बैठेगा। अब कौन बचा जी, एन फोर नोज यहां पर, और बोला एन के नीचे कितने, तो एन के नीचे one two three four. Option बाबू एक नंबर ए ऑप्शन, जिसको डाउट है वो बोलिए। सर जी मेरी प्रॉब्लम का समाधान, तुम्हारा प्रॉब्लम का समाधान हो गया, ठीक है, हम नहीं बोले तो इसका क्या मतलब, रेशम कुमार के प्रॉब्लम का समाधान हो गया, चलो ठीक है। पौने पांच बजे रात पांच बज के पैंतालीस मिनट पे देखिएगा, हुआ हुआ रहेगा, नहीं चार बज के पैंतालीस मिनट हो गया जी, मिटा दें। हाँ सबसे ऊपर एन अगर सबसे ऊपर जाएगा तो यहाँ पर एल आएगा, अगर यहाँ पर एल आएगा तो इसके और इसके बीच में तीन से अधिक कहाँ है, एक दो तीन गो ना है, अधिक भी तो चाहिए एक ठो, मिटा दें। आइए और इस प्रश्न का लुत्फ उठाइए। प्रश्न में जो लिखा गया है उसको ध्यान से देखना है और फिर बनाना है। दो गुना चार आठ गुना दो सोलह गुना तीन बराबर अड़तालीस, आठ गुना छह अड़तालीस। समझ में आया? ये जो बाहर वाला है ना, दो गुना चार गुना दो गुना तीन, तीन बराबर आठ गुना छह बराबर हो गया, ठीक है। तीन गुना पांच पंद्रह गुना दो तीस, छह पंचे तीस, तीन गुना सात इक्कीस, इक्कीस गुना दो बयालीस, तो चौदह गुना तीन बयालीस। ऑप्शन बाबू थ्री, सी ऑप्शन। अरे कम से कम बोलने तो दो अच्छा से, हम कहाँ कुछ बोल, बोलिए ना, बोलिए।
हो गया, ठीक है। अब हमको एक बात बताइए, खाली ई चार और ई दो को गुना किए, चार गुना दो आठ, तीन गुना दो छह, ठीक है। आई तीन गुना एक तीन, अच्छा ठीक, आप चेंज कर दीजिए, बराबर। यहाँ तो जब बाबू चेंज करिए रहते तो जैसे हम बताए वैसे कर लीजिए। हाँ चलिए अब हो गया। सात तरीका इक्कीस और दो गुना एक दो, कहाँ हुआ? हाँ एगो में खाली मैच कर गया, हो जाएगा उससे। आइए यहाँ पे असंगत को छांटें, और यहाँ पर जो दिया गया है असंगत उसको छांटिए। दोनों समान, दोनों समान, दोनों समान, आई दोनों अलग अलग, एगो षष्ठभुज है, एगो पंचभुज है। ऑप्शन बाबू थ्री सी ऑप्शन। आइए, ई के बाईं ओर ठीक बगल में कौन बैठा है? ठीक है, बहुत बढ़िया सवाल है, सवाल को समझिए। ई के बाईं ओर ठीक बगल में कौन बैठा है? ई के बाईं ओर, दायां नहीं, दायां नहीं। दूसरी बात, ई जो है जिसके भी मान लीजिए यहां पर हम रख देते हैं, अ, एक, वन, मैंने यहां वन रखा, और ई के बायां बगल में वन हुआ कि नहीं हुआ ये बता दीजिए, हुआ कि नहीं हुआ? तो वन के दाहिना साइड में ई हुआ कि नहीं हुआ? हो गया ना। मामला जो समझा रहे हैं उसको ध्यान से समझना है। अगर ई के बाईं ओर वाले को आपको ढूंढना है तो जरूरी नहीं है कि कहीं लिखा हुआ रहेगा कि ई के बाईं बगल में ए लिखा हुआ है, जरूरी नहीं है। लेकिन ये हो सकता है कि ए के दाहिने बगल में ई लिखा हुआ है। मान लीजिए अगर ऐसा मिल जाता तो और बढ़िया, ठीक है। दोनों आपके दिमाग में तुरंत ये बात आना चाहिए कि ई के बायां बगल में अगर एक हो सकता है, एक के दाहिना बगल में होगा, ये दोनों चीज आ जाना चाहिए। अब देखिए अब कैसे क्वेश्चन बने। A B C D F G H, एक पंक्ति में उत्तर की ओर दक्षिण की ओर मुंह करके बैठे, सी के बाईं ओर केवल एक दो व्यक्ति है, सी का मुख दक्षिण की ओर, सी और ए के बीच केवल दो व्यक्ति बैठे हैं, डी ए के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, डी ए के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, तो यानी कि डी के बायां हो गया कौन? ए। चलिए कोई बात नहीं। ए के ठीक बगल में बैठे किसी भी व्यक्ति का मुंह ए के सामने दिशा में नहीं है। एच ना तो ए के और ना ही सी के बगल में बैठा है। एफ एच के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है। एच और बी के बीच तीन से अधिक व्यक्ति बैठे, सी के ठीक बगल में बैठे दोनों व्यक्ति सी के विपरीत दिशा में मुंह किए हुए बैठे, कहीं है ये नहीं है।
कोई बात नहीं, कभी कभी हम लोग को पूरा बनाना चाहिए प्रश्न को, ठीक है। A B C D F G H, A B C D E F G H, ये बाबू दाहिना और ये बाबू बायां। एक सीधी पंक्ति में, रेखा में बैठे हैं, उसमें से कुछ उत्तर की ओर मुंह करके, कुछ दक्षिण की ओर मुंह करके। चलिए, उत्तर की ओर जिसका मुंह होगा ये दाहिना होगा, ये बायां होगा नॉर्थ में, और जिसका मुंह बाबू साउथ में होगा ये बायां होगा और ये दाहिना होगा। सी का मुख दक्षिण की ओर है और सी के बाईं ओर केवल दो व्यक्ति बैठे हैं। तो सी के बाईं ओर केवल दो व्यक्ति बैठे हैं, इसका मतलब है कि सी यहां पर है, तभी ना सी का बायां इधर होगा, तभी ना सी का बायां इधर होगा। सी के बाईं ओर केवल दो लोग बैठे हैं, सी का मुख दक्षिण की ओर है, सी और ए के बीच केवल ये दो व्यक्ति बैठे हैं, सी और ए के बीच में डैश डैश यहां पर बाबू ए, सी और ए के बीच में केवल दो व्यक्ति बैठे हैं। डी ए के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, डी ए के दाहिने ओर इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है। क्या इन अथी दिए हैं, मुंह बनाए हैं, का मुंह दक्षिण की ओर है, ठीक है। हाँ, डी ए के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, तो डी ए के दाईं ओर इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, अभी तत्काल छोड़ दीजिए इसको। ए के ठीक बगल में कोई भी बैठे व्यक्ति किसी भी मुख ए के समान दिशा में नहीं है। एच ना तो ए और ना ही सी के ठीक बगल में बैठा है, एच ना तो ए के बगल में और ना ही सी के बगल में। इसका मतलब है कि एच या तो इधर बैठेगा, नहीं तो एच बाबू इधर बैठेगा, यही दो सिचुएशन हो सकता है। एच ना तो ए ना ही सी के बगल में बैठा, एफ एच के दाईं ओर तीसरे स्थान पर, एफ एच के दाईं ओर तीसरे स्थान पर, एच के दाएं पहला दूसरा तीसरा और एच के दाएं पहला दूसरा तीसरा। हम एच को यहीं पर बैठाते हैं और दूसरा एक और सिस्टम हम बना लेते हैं। हाँ जी, क्या बोला? एफ एच के क्या हुआ? साते गए जी।
तो और गड़बड़ा चलिए फिर से बनाते हैं। One two three four five seven, one two three four five six seven, आठ आदमी कारण हम गड़बड़ा गए। सी के बाईं ओर केवल दो व्यक्ति बैठे हुए हैं। इसके बाद सी का मुख दक्षिण की ओर है, तो सी का मुख दक्षिण की ओर है, सी के बाएं केवल दो आदमी बैठे हुए हैं। सी का मुख दक्षिण की ओर है, सी के बाएं ओर केवल दो आदमी बैठे हुए हैं। सी और ए के बीच में केवल दो व्यक्ति बैठे हुए हैं, एक दो यहाँ पर ए, एक दो यहाँ पर। इसके बाद डी ए के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, डी ए के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, ठीक है। ए के ठीक बगल में बैठे व्यक्ति का मुख ए के समान दिशा में नहीं है, ये भी ठीक है। चलिए, एच ना तो ए और ना ही सी के ठीक बगल में बैठा है। एच जो है ए के बगल में नहीं बैठेगा और सी के बगल में भी नहीं बैठेगा, तो एच यहीं बैठेगा। यही बात फाइनल हुआ। यहाँ भी एच सिर्फ यहीं बैठेगा, ए के बगल में भी नहीं बैठेगा ना, इसलिए एच ना तो ए ना ही सी के बगल में बैठा है। अब इससे पहले हम लोग थे एफ एच के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा, एफ एच के दाईं ओर तीसरे स्थान पर, एच के दायां तो अब इधर ही जाएगा, एच के दायां पहला दूसरा तीसरे स्थान पर कौन है, एफ है। दायां उधर गया, इसका मतलब है इसका भी मुंह बाबू ऐसे ही है दक्षिण दिशा की। इसके बाद एफ एच के दाएं और तीसरे स्थान पर एच और बी के बीच में तीन से अधिक व्यक्ति बैठे हुए हैं, एच और बी के बीच में तीन से अधिक, एक दो तीन, एक दो तीन, ये हुआ अधिक, इसका मतलब बी यहां पर रहेगा। तीन से अधिक तो चार को कम से कम होना चाहिए ना। हम्म, डी ए के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, डी जो है ए के दाईं ओर, तब तो डी यहीं पर ना होगा। अब इधर दायां ओर है तो इसका मतलब ए का मुंह इधर होगा। अब यहां पर लिखा है ए के ठीक बगल, ए के ठीक बगल में बैठे व्यक्ति का मुंह ए के समान दिशा में नहीं है, यानी कि ए के बगल वाला व्यक्ति का मुंह जो है ऐसे होगा। और यहां पर कौन बैठेगा, ई फॉर एलिफेंट। प्रश्न में क्या लिखा है, ई के बाईं ओर ठीक बगल में कौन बैठा है। चलिए, सी के ठीक बगल में बैठे व्यक्ति सी के विपरीत दिशा में मुंह किए हुए है, तो सी के ठीक बगल में और सी के विपरीत दिशा में, इसका मतलब इसका दाहिना इधर है बायां इधर है। प्रश्न में बोला ई के बाएं बगल में कौन है, तो ई के बाएं बगल में सी है। ऑप्शन बाबू दो नंबर बी ऑप्शन लिख लीजिए इसको।
रितेश कुमार दस का बी होगा। हाँ बाबू बिल्कुल सही है। हो गया, लिख लिए, जल्दी कीजिए, हो गया। प्रश्न में लिखा है बहन है, महिला है, पत्नी है, क्या होगा इसका आंसर, ये आपको बताना है। ये हो गई बाबू महिला, महिला स्त्री, ये हो गई बहन, ये हो गई पत्नी। आंसर ऑप्शन एक नंबर, ठीक है। किसी को डाउट इसमें? किसी को डाउट भी है? सी कोई बोल रहा है कि बाबू प्रियंका गांधी है जो कि राहुल गांधी की बहन है और रॉबर्ट वाड्रा की पत्नी है, ठीक है। और कोई दिक्कत? चलिए अगला क्या लिखा है देखिए, सभी ड्रम बांसुरी है, सभी ड्रम बांसुरी है, कोई बांसुरी माइक नहीं, माइक नहीं, कुछ माइक बैंड है और कुछ माइक जो है वो बाबू बैंड है, ठीक है। अब जब बैंड यहां पर, ध्यान से पहले समझिए इस चीज को, कनेक्शन कहां नहीं है, सभी ड्रम बांसुरी है, ठीक, कोई बांसुरी माइक नहीं है। तो जब बा-, माइक बांसुरी से अटैच नहीं हो रहा है तो माइक जो है बाबू ड्रम से भी अटैच नहीं होगा। लेकिन अगर ये बैंड चाहे, बैंड चाहे तो बांसुरी ड्रम दोनों से अटैच हो सकता है, ठीक है। तो कुछ माइक बैंड है, कुछ माइक बैंड है, ठीक है। तो कुछ बैंड बांसुरी, कुछ बैंड बांसुरी, सही और गलत दोनों, तो क्या होगा? गलत। दिक्कत भी किसी को? कोई बैंड ड्रम नहीं, बैंड जो है वो ड्रम नहीं है, बैंड जो है वो बाबू ड्रम नहीं है। अभी तो बाबू लग रहा है सही है, लेकिन अगर अटैच कर देंगे तो क्या हो जाएगा? गलत। जिसको डाउट है वो बोल लीजिए। क्या चौदह?
ग्यारह में डाउट है। अच्छा रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, अरे रुक जाओ एक मिनट। ग्यारह वाला कहाँ था तब बना रहे थे, अब हम साइलोगिज्म से बढ़ जाते हैं तब पीछे, साइलोगिज्म से बढ़ जाते हैं तब पूछिए, ठीक है, बता देंगे। वो बाबू वो गलती से वहां चल गया, उसको काट दीजिए, ठीक है, वो मिसटाइपिंग है, लेकिन उसको आप अगर सॉल्व करवाना चाहते हैं हम सॉल्व कर देते हैं। सभी ड्रम माइक है, इसको तो सबसे पहले इसमें से काट दीजिएगा, ठीक है। सभी ड्रम माइक है, सभी ड्रम माइक है, अगर ये बनाना है तो देख लीजिए, सभी ड्रम माइक है, बिल्कुल ही गलत, ठीक है, मिटा दें। आप रूल से न बनाते हैं, तुरंत हम बता देते हैं, ठीक है, बता दें। चलिए यही दोनों ना, दोनों की कोई एक ठो, दूसरा दोनों बता दें। चलिए क्या है देखिए, सबसे पहले कुछ बैंड बांसुरी है, बैंड बाबू यहाँ पर बांसुरी, यहाँ पर माइक, माइक कॉमन मिल गया, कॉमन में कम से कम एक हंड्रेड होना चाहिए, यहाँ पर वाला में हंड्रेड हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बांसुरी यहाँ पर क्या है, एक पॉजिटिव एक निगेटिव से क्या बनेगा, एक पॉजिटिव एक निगेटिव से क्या बनेगा, निगेटिव ही क्या है, गलत, ठीक है इतना। दूसरा कोई बैंड ड्रम नहीं है, बैंड यहाँ पर ड्रम यहाँ पर, ठीक, कॉमन मिला बाबू बांसुरी बांसुरी, फिर यहाँ पर माइक माइक, यहाँ पर बांसुरी पचास, यहाँ पर सौ, ठीक है, यहाँ पर माइक सौ, यहाँ पर माइक पचास, ये भी ठीक है। एक पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव से निगेटिव बनेगा, निगेटिव वाला सही। अब मामला आया, यहाँ ड्रम है बाबू कितना, सौ, यहाँ पर ड्रम है बाबू कितना, सौ, पास है, ठीक है। यहाँ बैंड कितना है, पचास, यहाँ बैंड कितना है, पचास रुपया प्रिंट है, सौ रुपया में आप खरीदिएगा, आ गया याद। चलिए दोनों का दोनों क्या हुआ, गलत हुआ। तेरह नंबर, सभी सदस्य प्रत्याशी है, सभी सौ से सदस्य क्या है, प्रत्याशी है, कोई छात्र प्रत्याशी नहीं है, छात्र जो है बाबू वह प्रत्याशी नहीं है, तो कोई सदस्य छात्र नहीं है, जब ये प्रत्याशी नहीं होगा तो छात्र कहां, सदस्य कहां से हो जाएगा, गलत। कुछ छात्र सदस्य हैं, कुछ छात्र जो है वो क्या है, सदस्य, ये भी क्या हो गया, गलत।
हो गया? बोलिए बोलिए। कोई सदस्य छात्र नहीं है, सभी सदस्य प्रत्याशी है, कोई छात्र प्रत्याशी नहीं है, कोई सदस्य छात्र, सही है तो है जी, पहला वाला सही है, दूसरा वाला गलत है, ठीक है। और कोई दिक्कत? चलिए अगला। अगले वित्तीय वर्ष में राज्य सरकार ने 500 नगर सुरक्षा सिपाहियों की नियुक्ति करने का फैसला किया। किसने? नगर सुरक्षा सिपाहियों की नियुक्ति करने का फैसला किया और यूपी में पेपर लीक हो गया। बिहारों में होता है, ऐसा नहीं है कि यूपीए में खाली होता है। लेकिन क्या करिएगा, हमको लगा था ना कि वहां पर जो है बीजेपी का गवर्नमेंट है तो हो सकता है कि इस कारण से पेपर लीक नहीं होगा, लेकिन अगले वित्तीय वर्ष में राज्य सरकार ने 500 नगर सुरक्षा वे-, अ, सिपाहियों की नियुक्ति करने का फैसला किया है। तो नंबर एक, राज्य सरकार के पास 500 नगर सुरक्षा सिपाहियों को देने हेतु पर्याप्त कार्य मौजूद है। सही कि गलत? सही है, है तभी तो निकाला। अब जैसे कि, अ, Railway का बात कर लेते हैं, छप्पन सौ छियानवे सीट खाली था, समझे, ALP के लिए। इतना बड़ा भयानक वैकेंसी <coughs> नहीं देता तो ठीक रहता। राज्य सरकार नगर सुरक्षा सिपाहियों का महत्व समझती है। राज्य सरकार नगर सुरक्षा सिपाहियों का महत्व समझती है, बिल्कुल ही क्या है, ये तो उधर का मामले था। क्या राज्य सुरक्षा नगर सुरक्षा सिपाहियों का महत्व समझती है, तभी तो बाबू वैकेंसी निकाल रहा है, नियुक्ति का फैसला किया है। अब जैसे कि हमारा गांव में जो अभी सरस्वती पूजा में हम घर गए हुए थे, हमारा घर के पीछे में एगो जमीन का विवाद हो गया, ठीक है। तो आप जानते हैं कि बिहार के प्रत्येक थाना में जो महिला पुलिस का भरमार लगा हुआ है, तो तीन गो महिला पुलिस उसके शिनाख्त में आई, जिसमें एक ठो खुद दरोगा भी थी, दो गो और।
और, और हम इससे ज्यादा क्या कहें, हमारा गांव वाला आदमी सब बोले, हम तो वहां थे नहीं, उनको देखने तो गए नहीं थे। जब शाम में आया, मीटिंग हो रहा था सबका, सबके गांव में होता, हमारे गांव में भी, अरे देखो ना फलनामा के यहाँ पर पुलिस आया था, तो हम भी वहां जाकर के सुन रहे थे कि क्या मामला था। तो बोला था मामला यही था कि तीनों में से किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि मामला क्या है। तीनों मतलब पुलिस तीनों, ठीक है ना। आइए यहाँ पर, हम किसी का अथी नहीं कर रहे हैं, लेकिन आइए यहाँ पे क्या करिएगा। राधा ने मोगली से कहा, यदि आप इस पहेली को हल कर देंगे तो मैं आपको चांद खरीद कर दूंगी। वाह, एक मिनट। राधा ने मोगली से कहा, यदि आप इस पहेली को हल कर देंगे तो मैं आपको चांद खरीद कर दूंगी। ठीक है, बहुत बढ़िया। मोगली चांद खरीदना चाहता है, कैसे नहीं, तोरा कहला से नहीं, कह दिया तो हो गया, ठीक है। अब चांद का मतलब तुम उपग्रह समझा है कि चांद का मतलब तुम खिलौना समझा, ये तुम्हारा ना सोचना है। वो कह दिया खरीद देंगे तो खरीद देगा। मोगली पहेली को हल करने में सक्षम नहीं होगा। अब रुक जाइए अभी कि चांद खरीद कर दूंगी वाला बात है, चांद खरीदना बाबू असंभव वाला बात हो जाता है। और यहां पर है मोगली पहेली को हल करने में सक्षम नहीं होगा, यही सोच करके वो ये बात कह रहा है, तो यह बात क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। कौन सा, वो क्या गलत हो जाएगा, वो कह दिया कि खरीद करके देंगे तो देंगे, नहीं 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 नहीं, वो बिल्कुल नहीं सोचना है। इसने कहा चांद खरीद के दे देंगे तो दे देंगे, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पर देखिए, सबसे पहले होता है ना, तुम इस सवाल का जवाब दे दोगे तुमको दस हजार रुपया देंगे, नहीं कहते हैं, तो वहां पर सामने वाला क्या सोच लेता है, हो इस सवाल का जवाब दे थोड़े पाएगा, नहीं देगा, नहीं हम इसको पैसा देंगे, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए वो जवाब दे दे तब, और माथा पे चढ़ जाए तब देना तो पड़ेगा ना उसको, वही बात है। हाँ, कौन सा सोच है उसका ना, क्या यहाँ क्या लिखा है, आप अपने मन में क्या धारणा बैठा करके प्रश्न पूछे, सर से सवाल पूछेंगे तो सर समझा देंगे। क्या देखिए, हम बार बार कहते हैं कि आपके फीलिंग्स से प्रश्न को कोई लेना देना, हमको तो और नहीं है, ठीक है। प्रश्न समझिए, फीलिंग्स को साइड रखिए। आइए यहाँ पे कुछ तस्वीरें रंगीन है, कुछ तस्वीरें ब्लैक एंड व्हाइट है, कोई रंगीन ब्लैक एंड व्हाइट नहीं है। कुछ टी से तस्वीर रखते हैं, कुछ तस्वीर रंगीन आर से रंगीन, कुछ तस्वीर ब्लैक एंड व्हाइट, कुछ तस्वीर जो है बाबू black B W, B M W मत समझ लेना।
कुछ तस्वीर ब्लैक एंड व्हाइट, कोई रंगीन ब्लैक एंड व्हाइट नहीं है, कोई भी रंगीन जो है वो ब्लैक एंड व्हाइट नहीं है, मतलब हम इसको अटैच नहीं कर सकते, ऐसे नहीं कर सकते, ठीक है। तो कुछ रंगीन ब्लैक एंड व्हाइट है, कुछ रंगीन ब्लैक एंड व्हाइट है, बिल्कुल गलत। कोई, कुछ ब्लैक एंड व्हाइट रंगीन है, बिल्कुल गलत। कोई ब्लैक एंड व्हाइट रंगीन नहीं है, ये वाला बिल्कुल सही, क्योंकि यहाँ डायरेक्ट ये बात बोल रहा है, इसीलिए बाबू पहला दूसरा गलत, तीसरा सही। हालांकि वह एक कोरियाई है, फिर भी यह खाना मेरे दोस्त के लिए काफी मसालेदार है। हालांकि वह एक कोरियाई है, मतलब वह कोरिया देश से है, लेकिन फिर भी मेरे दोस्त के लिए ये काफी मसालेदार है, यानी कहने का मतलब है कि कोरिया के लोग को बहुत मसाला खाता है, ये बात सही बात है, लेकिन उसके बावजूद भी उसके लिए भी यह मसाला बहुत ज्यादा है, यानी कि इतना मसाला नहीं देना चाहिए। कोरियाई मसाले खाना, मसालेदार खाना नहीं खा सकते, गलत। कोरियाई मसालेदार खाना खा सकते हैं, सही। तो पहला वाला गलत, दूसरा वाला सही। कुछ दरवाजे चट्टाने हैं, दस दरवाजा और बाबू चट्टान, दस चट्टान ऐसा। कुछ चट्टाने लकड़ी, कुछ चट्टाने बाबू लस लकड़ी है। तो कुछ दरवाजे लकड़ी है, कुछ दरवाजा जो है बाबू वह लकड़ी है, सही कि गलत? कोई लकड़ी चट्टान नहीं, कोई भी लकड़ी जो है बाबू वह चट्टान नहीं है, क्या सही कि गलत? गलत। पहला और दूसरा दोनों का दोनों क्या हुआ? गलत हुआ। हाँ जी, आप कुछ पूछ रहे थे, बोलिए कौन सा क्वेश्चन था, क्या हुआ इसमें बोलिए। ये बाबू महिला, पत्नी, बहन, ठीक है, हाँ बिल्कुल सही है, कहाँ कोई दिक्कत है, वो तो आंसर ना है। हम रुक जाइए। हाँ हाँ ठीक है, लेकिन कोई एक पर्सन, कोई एक फीमेल ये जो कि किसी की बहन भी है किसी की पत्नी भी है, वो तो नहीं ना हो पाएगा। जैसे मैं किसी का पुत्र हूं, किसी का भाई हूं, तो फिर वो बात तो रिले वो नहीं ना हो पाएगा। पुत्र बेटा एक ही होता है। बस समझ में आया मेरा बात? हम कहाँ कह रहे हैं कि आप गलत बात सही बोल रहे हैं। सुनिए वाला।
ये अच्छा हाँ जी, महिला तो यहाँ है, तो ई किसकी पत्नी है, ई किसकी, जो कि महिला है ये नहीं, हम, हम तो यही नहीं सोचे। चलिए आगे बढ़िए, आइए इसमें क्या है, उन्नीस नंबर सवाल, एफ के सापेक्ष सी की स्थिति क्या है, ये हमारा सवाल है। A B C D F G H एक वृत्ताकार मेज के इर्द गिर्द केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं, ठीक है। और चलिए क्या क्या बैठा हुआ देख ले, वृत्ताकार छह आठ वो है ना, दो दो चार दो छह दो आठ। तो लिखा है बाबू एफ जी का पड़ोसी है, ए जी के बाईं ओर दूसरे स्थान पर, जी के ये दाहिना है और ये बाबू बायां है, ए जी के बाईं ओर दूसरे, जी के बाएं पहला, जी के बाएं दूसरा। एफ जी का पड़ोसी है, एफ यहां भी हो सकता है, एफ यहां भी हो सकता है। ए और बी के बीच केवल दो व्यक्ति बैठे हुए हैं, ए और बी के बीच में दो व्यक्ति यहां पर तो बी यहां पर, दो व्यक्ति यहां पर तो बी यहां पर। बी डी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है। अगर बी मान लीजिए यहां पर है तो डी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर, तो डी के बाईं ओर पहला दूसरा, डी के बाईं ओर नहीं हो पाएगा, यानी कि यहां पर बी नहीं बैठेगा। डी बैठेगा कहां पर, यहां पर। और क्या बोला ये, ए सॉरी बी डी के बाईं ओर तीसरे, डी के बाईं ओर पहला दूसरा और ये तीसरा। अब जब यहां पर बी बैठ गया तो एफ जी का पड़ोसी है, तो यहां पर कौन बैठेगा, एफ। अब कौन कौन बचा, ई एच के बाईं ओर दूसरे स्थान पर, बी एच का पड़ोसी नहीं है, बी जो है वो एच का पड़ोसी नहीं है, इसका मतलब एच यहां रहेगा नहीं तो एच यहां रहेगा, ठीक है। ई एच के बाईं ओर दूसरे स्थान पर, एच के बाईं ओर पहला, एच के बाईं ओर दूसरे स्थान पर कौन है, ई है। यहां पर कौन होगा, सी। और लिखा क्या है, एफ के सापेक्ष सी की स्थिति, दाएं को पहला, दाएं को दूसरा, दाएं को तीसरा। ऑप्शन बाबू एक नंबर ए ऑप्शन, जल्दी लिखिए। अब क्वेश्चन बनवाइए रहा नहीं, मिटा दें। आज मैथ्स का क्लास लेट से शुरू हुआ, डिस्कशन शुरू हो जाए समय पर, मिटा दें। आज शुरू में डायलॉग मार रहे थे हुआ जी।
क्या लिखा है? अब एमेट का फर्नांडिस से क्या संबंध है? <clears throat> दो पुरुष एमेट और फर्डिनेंड तब तक अच्छे दोस्त थे जब तक एमेट की मौसी की इकलौती बहन की बेटी ने फर्डिनेंड के पिता के इकलौते संतान से शादी नहीं कर ली। अच्छा, हाँ, चलिए बढ़िया है। एमेट और फर्डिनेंड के बीच क्या संबंध है? जब तक एमेट की मौसी, एमेट की मौसी की इकलौती बहन तो माँ की बेटी, तो माँ की बेटी बहन, यानी कि एमेट की बहन, एमेट की कौन? बहन ने फर्डिनेंड के पिता इकलौती संतान, तो पिता के इकलौता संतान तो फर्डिनेंड खुद हो गया, से शादी नहीं कर ली, यानी कि ये दोनों का हो गया शादी, हो गई पत्नी किसका? फर्डिनेंड का। कौन? एमिट की बहन फर्डिनेंड की पत्नी है। अब एमिट का फर्डिनेंड से क्या संबंध है? पत्नी का भाई। ऑप्शन बाबू एक नंबर ए ऑप्शन हो गया। हम्म, क्या लिखा है? तीन गुना दो छह प्लस दो आठ, आठ गुना दो सोलह, दो अठारह, अठारह गुना दो छत्तीस, प्लस पांच प्लस छः प्लस छः प्लस छः प्लस, सब में प्लस छः हुआ है, यानी कि यहाँ हो जाएगा क्या चीज? ई फॉर एलिफेंट। ये गलत है, ये गलत है, ठीक है। प्लस पांच प्लस दस प्लस पंद्रह प्लस बीस प्लस पच्चीस, पच्चीस जोड़िएगा तो हो जाएगा बाबू अठहत्तर, प्लस पांच अठहत्तर अठहत्तर दोनों में है, प्लस सात प्लस नौ प्लस ग्यारह प्लस तेरह, प्लस तेरह तो हो जाएगा सैतालीस। ऑप्शन हो जाएगा एक number A option, B option, हाँ जी बी ऑप्शन, हाँ जी। तेईस उनतीस और इकतीस तीनों का तीनों प्राइम नंबर है, तो यहाँ पर सब का सब तो प्राइम ही नंबर है। तो निम्नलिखित में कौन समूह से संगत नहीं है? ऑप्शन बाबू एक नंबर, ये संगत नहीं है।
हाँ जी, इनमें से दूसरा सबसे लंबा कौन है, ये हमारा सवाल है। तो चलिए बाबू दूसरा सबसे लंबा परम निखिल दो तीन चार पांच, one two three four five. Hemu Nikhil से छोटा और परम से लंबा है। एच से हेमू, एन से निखिल से छोटा है और पी से परम से लंबा है। बॉबी पांचों मित्रों में सबसे लंबा, बी से बॉबी यहाँ पर। परम निखिल से छोटा, परम जो है निखिल से छोटा लेकिन ललिता से लंबा है, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा बी से बॉबी। दूसरे नंबर पर कौन है? निखिल। ऑप्शन बाबू चार नंबर डी ऑप्शन हो गया। इनमें से कौन अधिकतम भाषाएं बोलता या बोलती है? चलिए लिखा है सीता और गीता हिंदी और अंग्रेजी, हिंदी और अंग्रेजी, हिंदी और अंग्रेजी, दो गो भाषा हो गया। मोहन और गीता बंगाली और हिंदी, मोहन और गीता बंगाली और हिंदी, यहां पर बाबू बंगाली एगो नया आ गया। सीता प्रिया और गौरव अंग्रेजी और मलयालम, सीता प्रिया और गौरव अंग्रेजी और मलयालम, सीता में अंग्रेजी और मलयालम दूगो आ गया है जी। सीता में अंग्रेजी पहले से था, हाँ। हम्म, गौरव में तो हो गया अंग्रेजी और मलयालम दूगो। गीता गौरव और उड़िया बोलती है, गीता और गौरव उड़िया भी बोलती है, तो ये हो गया चार गो भाषा इसमें आ गया। यही आपका आंसर। ऑप्शन बाबू गीता तीन नंबर सी ऑप्शन। असंगत को छांटिए, दो सौ पचास, तीन सौ, एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचास, क्या होगा? एक सौ पचहत्तर, क्योंकि यह दस से विभाजित नहीं है, पांच से तो सब विभाजित है ही, दस से विभाजित नहीं है। इनमें सबसे छोटा या छोटी कौन है? सबसे छोटा नीतू सुमित से बड़ी है। नीतू क्या है? बड़ी है। तो जब नीतू बड़ी है तो नीतू आंसर नहीं, ठीक है। रोहित सुमित से छोटा, रोहित आंसर सुमित नहीं, क्योंकि हमको सबसे छोटा ना ढूंढना है, तो सबसे छोटा ढूंढना, जो बड़ा हुआ वो मेरा आंसर नहीं होगा। रोहित सुमित से छोटा है लेकिन कविता से बड़ा है, यानी कि रोहित जो है कविता से बड़ा है तो रोहित गया। निशा सुमित से बड़ी है, निशा किससे बड़ी है? सुमित से, तो निशा गया। ऑप्शन कौन सा? कविता। ऑप्शन बाबू तीन नंबर सी ऑप्शन। कोई दिक्कत?
इनमें से कितने कर्मचारी के पास केवल लैपटॉप है? केवल लैपटॉप है ना, दिख रहा है इसमें बाबू कितने कर्मचारियों के पास केवल लैपटॉप है? तो इसमें दिया गया है क्या चीज, इसको ध्यान से देखिए। केवल लैपटॉप का बात हुआ, एक कार्यालय में 200 कर्मचारी हैं जिनमें से 130 कर्मचारियों के पास डेस्कटॉप है। 130 के पास बाबू डेस्कटॉप है, टी लिख देते हैं हम। 100 के पास लैपटॉप है, 60 के पास दोनों है। 100 के पास क्या है, लैपटॉप है, 60 के पास दोनों है। 130 में से 60 गया तो यहाँ पर बाबू 70, 100 में 60 गया तो यहाँ पर बाबू 40। ठीक है, यहाँ पूछ रहा है इनमें से कितने कर्मचारी के पास केवल लैपटॉप है? केवल लैपटॉप 40 के पास, ऑप्शन एक नंबर ए ऑप्शन। क्या लिखा है, जो भी लिखा है बढ़िया लिखा है। सबके सामने जो लेटर के सामने जो नंबर है वही उसका कोड हो रहा है, जिस लेटर के सामने जो नंबर वही उसका कोड। एल, एल का बाबू फाइव, डी का चार, आंसर ऑप्शन तीन नंबर सी ऑप्शन। इतना और इतना को क्रमशः इतना और इतना लिखा गया है, यानी कि इसका कोड है यहां पर और इसका कोड है बाबू यहां पर। अठारह दो बीस, पंद्रह तीन अठारह, चार चार आठ, यानी कि प्लस टू प्लस थ्री और प्लस फोर किया गया है। आप भी यही लगाइए, उन्नीस में दो जोड़ दीजिए इक्कीस, और दो को ऑप्शन गया, और उसके बाद यहाँ पर प्लस थ्री करिए, ई गया ई ऑप्शन, ऑप्शन एक नंबर ए आंसर। हम्म, गुना दो माइनस दो गुना चार माइनस दो गुना छ माइनस दो, one hundred seventy eight, option एक नंबर ए आंसर। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग सोमवार को अपने समय पर। जय हिंद।